Hello everyone, myself Pulkis Sharma, third year MBBS student from JLN Ajmer तो आज का वीडियो काफी ज़्यादा demanding वीडियो है इस वीडियो का बहुत दिनों से आप लोग इंतजार कर रहे होगे कि आपको अपने state की cut-off पता लग जाए, result के बाद आपको ये पता लग जाए कि कितने marks आपके आ रहे हैं और आपको अपने state quota से उतने marks पे college मिलेगा या नहीं मिलेगा तो basically इस state में मैं आपको चार major state cover करने जा रहा हूँ इसमें मैं आपको UP, Bihar, Rajashtan और Maharashtra इन चार बड़े states की जिनके सबसे ज़्यादा demand है वो cover करने जा रहा हूँ बाकी और state में time के साथ cover करते लगा पर basically इस वीडियो में आपन चार state cover करेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ शुरू में कि इसमें मैंने क्या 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 शामिल किया है मैं आपको बिल्कुल analysis के साथ बताऊंगा ऐसे नहीं कि randomly सीधा पिछले साल की cutoff में आपको बोलती है ऐसा नहीं होगा इस साल जो changes हुए है इस साल क्या हो सकता है cutoff थोड़ा उपर नीचे क्या हो सकता है उसका पीछे में आपको logic के साथ आपको explain करूँगा तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आपको चीजे पूरी दरीगे से समझ आ पाए और आपको पता लग पाएगी आपके state की cutoff क्या हो सकती है ठीक है तो सबसे बहले अपने start करते है UP से ठीक है UP में इस साल क्या हुआ है UP में इस साल सीटे बढ़ी है 900 के आसपा सीटे आपकी बढ़ी है पर cutoff फे उसकी मैं बात करता हूँ तो अगर मैं बात करूँ जर्नल के टिगरी की तो जर्नल के टिगरी में UP की cutoff हो सकती है 600 Marks ठीक है EWS के हो सकती है 599 Marks OBC 598 Marks और SC के टिगरी 442 Marks and ST के टिगरी 238 Marks यह आपकी UP की cutoff हो सकती है आपके इतने marks हैं अगर आपको state quota से college मिलने के chances फिर काफी अच्छे हो जाते हैं ठीक है इससे उपर नीचे थोड़ा बहुत fluctuate होगा इससे ज़्यादा बिल्कुल भी fluctuate नहीं होगा और बाकी picture तो तब clear होगी जब आपकी state ranks आजेंगी एक बार अभी state ranks नहीं हैं मैं all India ranks से ही आपको यह बता रहा हूँ वाले candidates को कुछ फायदा हो गया है क्योंकि उनकी seats बढ़ गई है इस वज़े से उनको 4-5 number का फायदा हो गया है कि cutoff comparatively 4-5 number कम चले जाएगी जितनी जानी चाहिए थी इससे बढ़े मैं आगे बढ़ू विहार की cutoffs के बारे मैं आपको बता हूँ तो उससे बढ़े मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कल मैंके वीडियो में मैंने आपको prep ladder के जो live session चल रहा है YouTube पे उन sessions में से जो session में live session में पढ़ाया गया था उससे related question पूचा था तो उस question के answer देने वाले lucky winner को six months का prep ladder का subscription बिल्कुल free मिलने वाला था तो मैं announce कर देता हूँ कल जो मैंने question पूचा था उसका winner को ने आपको screen पे भी दिख रहा होगा linuza is the winner तो जो भी winner है वो में को gmail पे अपने email address पे mail कर दे तो मैं बाकी उसका subscription activate करवा दूँगा बाकी कल का session जिन लोगों ने attend किया था जो prep ladder पे live session चल रहा है उसमें से मैं आपसे question पूचने वाला हूँ आज और इस question का जो भी सही answer देंगे उनको भी six months का prep ladder का subscription free of cost मिलेगा तो उसकी price आपको पता है जो आपको बिल्कुल free of cost मिलने वाला है आपको simply क्या करना है आपको comment section में answer करना है जो भी question आपको screen पे दिख रहा है उसका comment section में answer करना है और जल्दी से जल्दी answer करना है आज-ाज के अंदर जो लोग answer करेंगे उन में से किसी एक lucky winner को आपको प्रेप्लेडर के six months का subscription मिलने वाला है ठीक है इसके लाभा आप जितने भी session हो रहे हैं आपको एक subscription free में मिलने वाला है giveaway की form में आपको वो मिलने वाला है जो next session होने वाला है वो आपको होने वाला है 18th of November को शाम को 4 बजे डॉक्टर अभीशेक सर आपका session लेंगे human health and disease पे session होने वाला है मैंने description box में इस session का link डाल दिया है आप जाके description box में आप इसको अभी से notify me on कर लीजिए जिससे कि आपको time पे जाना याद रहे session में आपके पास notification आजाएगा जैसे ही आपका session स्टार्ट होने वाला होगा ठीक है तो आप simply जाके आपको description box में सारी details मिल जाएगी और जो आज question मैंने पूछा है सभी लोग उसका answer दीजिए comment section में आपका किसी को भी वो आपको subscription free में मिल सकता है winner की form में इसके बाद में आपन बात करते है बिहार state की cut-offs क्या रह सकती है बिहार में general category की cut-off रह सकती है 614 marks EWS की 600 EBC की 593 marks BC की 606 marks SC की 450 marks ST की 480 marks RCG की 604 marks मैंने आपकी ये cut-off पिछले साल से कुछ कम करी है जबकि ranks almost similar है क्योंकि पिछले साल जया तब COVID अपने peak पे था तो लोगों ने अपने home state से बहार जाना prefer नहीं करा All India के round 2 में ठीक है क्योंकि उनको लगा कि All India के round 2 में उनको अपने state से seats मिल जाएगी सेम राजस्तान में भी ये situation होई पर इस साल लोगों में डर होगा क्योंकि पिछले साल उनके state की cut-off All India कोटा से ज़्यादा जा चुकी है already तो लोग रिस्क कम लेंगे इस साल comparatively तो cut-off थोड़ा कम आएगा नीचे आएगा थोड़ा थोड़ा ठीक है बाकी rank तो almost similar है पिछले साल के जितने marks थे इस साल जितने marks है उस पर ranks तो similar है पर पिछले साल की तुल्ला में लोगों में डर का मौन थोड़ा जादा बढ़ चुका है ऐसा ही होता था 2019 तक 17-18 में ऐसा ही होता था कि All India से थोड़ी सी कम जाती थी एक-दो माक्स कट ओफ क्योंकि बीच के जो बच्चे थे वो डर की वज़े से All India में चले जाते थे पर पिछले साल COVID की वज़े से मालो या फिर उनको पिछले 3-4 साल से आदत लगे थी कि अपने स्टेट की कट ओफ तो All India से कम चले ही जाएगी तो स्टेट में रुख जाते हैं तो इस वज़े से All India कोटा की कट ओफ से जादे स्टेट की चले गए थी पर इस साल थोड़ा डर होगा तो उमीद कर रहे है कि कट ओफ थोड़ा नीचे आएगा 2-3 मार्क्स ठीक है इसके बाद में मैं बात करता हूँ में राजस्तान की राजस्तान में जन्रल गेटिकरी की कट ओफ हो सकती है 612 ठीक है अगेन आप पूछो कि पिछले साल 617 थी तो पिछले साल सेम फेक्टर में जो बिहार में बताया है मैं आपको वही फेक्टर यहां पर बताना चाहूँ कि पिछले साल क्याता लोगों को यह लगता था कि हमेशा और इंडिया से आपकी कम कट ओफ रहती है राजस्तान की तो और इंडिया की कट ओफ 611 थी तो जो बच्चे 617 वाले थे वो आराम से रुख गए थे इस साल शायद वो बच्चे ऐसा रिस्क नाल है जिनको और केटिगरी की कटाओ रह सकते हैं 612, OVC 611, EWSB 611, SC केटिगरी 505, ST केटिगरी 485 और MBC केटिगरी 570 अगेन अगर मैं केटिगरी रैंक्स की बात करूं तो अगर मैं केटिगरी रैंक्स आ जाएगी तब जाके पिच्चर थोड़ी किलियर होगी ठीक है राजस्तान की केटि केटिगरी अपने पास अभी तक आई नहीं है ठीक है, इसके बाद में मैं बात करता हूँ, महराष्टरा मैं जन्रल केटिगरी की कटाओ रह सकते हैं 570 मार्स, SC केटिगरी 480 मार्स, OVC 568 मार्स, ET केटिगरी 340 मार्स, ठीक है, अभी मैं आपको और वीडियो जारीए ये भ अपने rank के अनुसार best college मिल सके मेरा यही एम रहेगा जो भी मेरे वीडियो देखते हैं मेरा यही एम रहेगा कि आपको अपनी rank एक बादिग बेस्ट पॉलेज मिल सके तो इसके लिए अपन क्या करेंगे इसके लिए अपन बहुत सारे वीडियो बनाएंगे आपको योटूब चैनल पर information मिलती रहेगी time to time इसके अलावा आप मेरे से personally भी पूछ सकते है आप मेरे Instagram पर message कर सकते है Gmail पर आप मेरे को mail कर सकते है आप मेरे से personally भी पूछ सकते है कोई charge नहीं है, कोई counseling charge नहीं है तो जैसे ही में को बक्त मिलेगा तो मैं आपको answer कर दूँगा इसके लावा आप comment section में भी पूछ सकते है आपके marks, category, rank बता के और मैं आपको possible college भी बता दूँगा आने वाले videos में जिस भी state से आप vlog करते हो और बाकी जो state रह गया है आपके जिन में state की मैंने cutoff बताईए उनके आप मैं detail में वीडियो भी थोड़े थोड़े दिनों में जैसे जैसे time मिलता है मैं आपको बताते जाओँगा तो आप channel को definitely subscribe कर लीजे टेलिग्राम को join कर लीजे वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कर दीजे thanks for watching by military legacy video में